नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। हर व्यक्ति सुबह उठते ही यही चाहता है कि आज के दिन मैं अच्छी कमाई करूंगा, आज का दिन मेरा अच्छा जाएगा और मैं शाम तक अपने घर के लिए कुछ ना कुछ पैसे कमाकर अवश्य लेके आऊंगा और अपने परिवार को सुखी रखूंगा। हर व्यक्ति हर सुबह इसी उम्मीद से उठता है और वह सोचता है मेरा दिन अच्छा ही जाएगा, परंतु कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनको सुबह सुबह देख करके आपका पूरा दिन बेकार जाएगा और आपका मन भी नहीं लगेगा, आपका मन चिड़चिड़ा हो सकता है। अतः कुछ चीजों को है जो सुबह सुबह नहीं देखना चाहिए, इनको सुबह सुबह देखना अशुभ माना जाता है, क्योंकि हर व्यक्ति की ख्वाहिश होती है कि वह सुबह सुबह अपने एक अच्छी उम्मीद लेकर उठता है कि आज का दिन एक नई उम्मीदों से भरा हुआ होगा, परंतु उसका दिन अच्छा गुजरेगा या नहीं गुजरेगा वह इन्हीं बातों पर निर्भर करता है कि क्या उसने सुबह सुबह कोई ऐसी चीज तो नहीं देख ली जो कि vastu Shastra के अनुसार अशुभ मानी जाती है। जो व्यक्ति vastu Shastra पे विश्वास करते हैं उनके लिए यह video है। और कौन-कौन सी चीजों को सुबह नहीं देखना चाहिए और आपका दिन अच्छे से गुजरे और आपकी कमाई में बरकत हो, आदि आदि ऐसी ही बातों के बारे में मैं आज इस video में बताऊंगा। यदि आप पहली बार मेरे इस चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और video को देखने के बाद लाइक कर दीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा अपने बंधु बांधवों में यह video शेयर कर दीजिएगा। तो चलते हैं, जानते हैं वह कौन सी ऐसी चीजें हैं कि जो हमें सुबह सुबह उठते ही नहीं देखनी चाहिए। पहला, जब आप सुबह उठें तो आपको अपना चेहरा कभी भूल करके भी शीशे में नहीं देखना चाहिए। इससे आपका पूरा दिन ही बेकार जाएगा और आपका दिन अच्छा नहीं बीतेगा। इसी कारण से vastu Shastra में मना किया गया है कि सुबह सुबह आप अपने चेहरा शीशे में ना देखें। दूसरा, भारतीय मान्यता अनुसार यह कहा गया है कि सुबह के समय आपको तेल के बर्तन नहीं देखना चाहिए। यदि आप तेल के बर्तन देखेंगे तो फिर आपका पूरा दिन बेकार ही जाएगा। इसी कारण से कहा गया है कि रात को बर्तन धो करके सोना चाहिए, जिससे सुबह जब आप उठेंगे तो आपको रसोई में वह तेल का बर्तन नजर ही ना आए। तीसरा, भूल करके भी आपको कभी सुबह सुई और धागा नहीं देखना चाहिए, यह भी अशुभ होता है। अतः इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। चौथा, vastu Shastra के अनुसार सुबह सुबह आपको कभी भी अपनी परछाई को नहीं देखना चाहिए, यह भी अशुभ होता है। अगर उगते हुए सूर्य को देखने की आपकी आदत है तो फिर यह आप विशेष रूप से ध्यान रखें कि आप भूल के भी अपनी परछाई को ना देखें, क्योंकि आपकी परछाई पश्चिम दिशा में होगी और आप जब उसे देखते हैं तो आप पर राहु दोष लग जाएगा और जब राहु दोष लग जाता है जिस व्यक्ति को, तो वह जीवन पर्यंत दुखी ही रहता है, तरह तरह की परेशानियों में उलझा ही रहता है। और यह जो पश्चिम दिशा में आपकी छाया दिखती है, यह भी एक अशुभ का संकेत होता है। अतः आप इस चीज का विशेष ध्यान रखें। पांचवा, सुबह सुबह उठ करके जूठे बर्तनों को भी नहीं देखना चाहिए और इसी कारण से सभी भारतीय परंपराओं में कहा गया है कि रात को सोने से पहले जूठे बर्तन साफ कर लेने चाहिए। अगर आप सुबह सुबह उठ करके जूठे बर्तन अपनी रसोई में देखते हैं।
तो आपके घर में रुपए पैसे की कमी हो सकती है। इसलिए रात को ही बर्तन धो करके और रसोई घर को साफ सुथरा करके ही सोना चाहिए। छठवां, कभी भी भूल करके भी आप सुबह उठकर जंगली जानवरों की तस्वीर या फोटो नहीं देखनी चाहिए या कोई भी जंगली जानवर अगर है आसपास तो उसे भी नहीं देखना चाहिए। Vastu Shastra के अनुसार अच्छा नहीं बताया गया है। तो ये सब वो बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए। यदि आप इन बातों को ध्यान रखेंगे तो आपके घर में सब शुभ ही शुभ होगा और आपका दिन भी अच्छा बीतेगा। और विशेष बातें ये जो बताई गई हैं Vastu Shastra में, यह मनुष्य की भलाई के लिए ही बताई गई हैं कि जिससे कि उसका जीवन अच्छे से व्यतीत हो सके। और आपने अंत तक यह video देखा है, इसलिए मैं आपको एक उपाय भी बताता हूं जिससे कि आपका दिन अच्छा हो और सुबह जब आप उठें तो आपका दिन शुभ हो। और जो भी आप कमाई करने जाते हैं, चाहे वह बिजनेसमैन है या नौकरी पेशा व्यक्ति हैं, तो उनको उस दिन कमाई भी ठीक ठाक हो और उनका घर परिवार भी अच्छे से चले। तो उपाय यह है कि जब भी आप सुबह उठें तो दोनों हथेलियों को आपस में सटाकर एक बार जरूर दर्शन करें और दोनों हथेलियों को देखते हुए प्रभु का धन्यवाद करते हुए कि हे प्रभु, आज का दिन मेरा अच्छा जाए और अच्छे से मेरे घर में पैसे आए, मेरा परिवार सुखी रहे। यही कहते हुए भगवान का धन्यवाद देते हुए दोनों ही हथेलियों को अपने चेहरे पे लगाएं, फेरें और फिर अपना बिस्तर छोड़ें। तो ऐसा यदि आप करेंगे तो आप देखेंगे आपके जीवन में जरूर परिवर्तन होगा। बाकी सब ईश्वर अधीन होता है। हमारा फर्ज है कर्म करना और कर्म करेंगे तो उसका फल अच्छा ही होगा। यदि आप अच्छे मन से अच्छे काम को करते हैं तो उसका फल अच्छा ही होता है। और कहते हैं ना, बुरे काम का नतीजा बुरा ही होता है। इसलिए आप हमेशा शुभ शुभ ही सोचें, शुभ शुभ करें तो आपके जीवन में भी शुभता आएगी और जब शुभता आएगी तो लाभ होना निश्चित ही होता है। आशा करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि आप ऐसी ही जानकारी जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, video को लाइक कर दीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा बंधु बांधवों में यह video शेयर कर दीजिएगा। आपने video अंत तक देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।